पाडे के विधायक दल के अंदर ये तैव हुआ है कि राजस्तान के अन तमाम मुद्धों को लेकर चाहे वो करणचन के मुद्धे हो चाहे राजस्तान में ज़याल की वैगली कानुवियोस्ता के मुद्धे हो सरकार की नाकामियों को जन्ता के बीच में हम लेकर जाएंगे एक भी मुद्दा ऐसा नहीं है जिस मुद्दे के ओपर सरकार खरी उत्री हो पांस साल के अंदर मुख्यमंद्री किसी सदन के अंदर बजट पेस करे और बजट धरातल के ओपर नहीं आए इससे बड़ा दुरु नहीं है कि मुद्धान सुभा के अंदर पारित कीया वे चानून गयादार पर ही सरकार भजट का वित्रन करेगी लेकिन सरकार उसकी पालना भी नहीं कर रही है मन चाहें तरीके से एक तरीके से अर्फिक अपराबने का काम पिस ड़म कर रही है तो आने वाले तमाम इन को सुधारने के लिए जनता के पैसे को बरबाद करने का काम कर रही है कहीं आउसक्ता नीती सरकार को कि पंजियन के नाम पर लोगों को इकटा करके और कॉंग्रेस के घिसे पिटे नेताओं के बासन सुनाने का काम करें आज जनता के बीच के अंदर विजली के फ्यूल करने का काम कर रही है अठारा तारीक को अजियन में भी बड़ा प्रतिशन रहेगा सचीन पाइलेट अब उस मुद्दे को भूल गए लेकि रास्तान की जनता नहीं बुली है और हम तो 47 बात का कड़ा करते हैं कि सचीन पाइलेट जिन मुद्दों को लेकर बरिष्टाचार को लेकर टेपर लीग मामले को लेकर आरपिस्ट के कर्ड़प्सन को लेकर अब गैलोजी के लिए क्या ये कहेंगे कि ये पारदर सी इमांदार सभी साब सुत्री चभी वाड़े मुक्यमंत्री हैं इनके राज में कोई गोटा ली नहीं हुए माइनिंग गोठा लेकि इस तलिक कोटा के अंदर है और मुक्यमंद्री जी उनके कारिकर में जा रहे हैं तो मेरे गाल से इससे बड़ा तो प्रमान का हो सकता है इस तरीकर मेरे तो प्रमान के सब्सक्राइबार. प्रविजिन ने मालो हमाराम जीन मालो राजंदर गुटा ने मालो पीयार मीना ने मालो कई विधायक और मंत्री तो ऐसे हैं जो अपने-पने स्वार्तों के आदार के उपर चुप हो गई किसी ने अपने पती को किसी मंत्री ने खान आउंटन कर वाली किसी ने जमीन आउंटन कर वाली किसी ने स्वार्तों के लगाने के लाकूर रुबे लेकर बैठ गए तो यह बरश्टता के अंतिम जिसको कहते हैं कि यह सदन जो अंतिम सत्र है इस अंतिम सत्र के अंदर इस बरश्टताचार की नाव के अंदर इस ताबूत के अंदर हम अंतिम कील ठोकने का काम करेंगे।